हेलो फ्रेंज, वेल्कम तो डिडिटी रेसिपी सबसे पहले हम एक गेजी बिल्कुल मीठे और पके हुए मैंगोज लेंगे और उनको छील कर चोटे-चोटे पीसे में कट कर लेंगे एक बात का धिरान रखता है कि आईस्क्रीम बनाने के लिए बिल्कुल मीठे होने चाहिए मैंगोज और इसको फिर हम एक ग्राइंटर में डालकर बहुत फाइन प्योड़े बना लेंगे प्योड़े हमारा पट के तयार है हम फिर भी इसे चान लेंगे अगस पे कुछ भी चोटे पीसे बच्चे होंगे तो वो चंड जाएंगे इस तरीके से हम एक सीव रखेंगे और उसमें प्योड़े डाल देंगे और चानने के बाद हम इसे पल्प को फ्रिज में रख देंगे और तब तक हम अपनी क्रीम को विप कर लेंगे आइस क्रीम बनाने के लिए जार मैंने इसमें अटैज कर दिया है यह जार मैंने दो घंटी तक प्रिज में रखा था ध्यान रखें जब भी आपको विपिंग करनी हो तो यह जार हमेशा जो चिल्ड होना चीए ठंडा होना चीए और इसमें मैंने विपिंग अटैजमेंट भी लगा के ही इसको रखा एक प्यारी की 250 ml चिल क्रीम डालेंगे इसे मैंने अभी अभी फ्रिजर से निकाला है इसे हम पूरे दो मिनट तक विप करेंगे और स्पीड भी हम जो है दो पे रखेंगे देखें जैसे मैं अब कर रही हूं एक दो तीन लिखा होता तो मैंने इसे दो पे रखकर विप कर इसी तरीके से दो पे रखके विप करना है दो मिनट के लिए दो मिनट हो गए है तो चलिए चेक करते हैं देखें क्रीम डबल हो गई है और सॉफ्ट हो गई है लेकिन अभी स्मूध होना और फ्लफी होना बागी है अब इसको तीन पे रखके देखें मैंने तीन पे रख ल अब मैं इसमें एक कैन कंडेंस मिल्क टाल रही हूँ यह वेट से 400 ग्रैम है और इसलिए इसमें हमें इक्स्टा शुगर की बिल्कुल भी ज़रूरत नहीं है बंद करके हम फिर से डो की स्पीड में देखें टू की स्पीड में मतलब मीडियम स्पीड में हाफ मिनट के लिए विप करेंगे जादा विप हमें बिल्कुल नहीं करना है देखिए इसका टेक्शिर कितना अच्छा हो गया है बिल्कुल स्मूद, फ्लाफी और क्रीमी क्रीमी फ्रिज में से निकालके हम प्योडे को अब क्रीम में डाल देंगे और इसको बंद करके हम हाफ मिनिट के लिए बीडियम स्पीड पे चलाएंगे दोकी स्पीड पे इससे जादा हम इसको नहीं चलाना है बस आदे मिनिट के लिए हमें इसे चलाना है देखिए हमारी आइस क्रीम बेस बन के तयार है कितना soft और कितना fluffy ये बना है कितना creamy texture इसका दिख रहा है हमारी ice cream भी इसी तरीके से बहुत ही tasty और creamy creamy बनने वाली है तो इसको हम एक container में transfer कर देंगे इस तरीके से मैंने container ले लिया है आप किसी भी shape का ले सकते हैं और इसको transfer कर लेंगे देखे टेक्शर कितना अच्छा है इसको हम level कर लेंगे और थोड़ा सा इसको हम tap भी करेंगे उसके बाद हम इसके ओपर मैं इस तरीके से एक cling sheet लगा रहे हैं आप चाहें तो aluminum foil भी इसके ओपर लगा सकते हैं इसको लगाने से इसके ओपर ice cream के ओपर बिल्कुरी ice नहीं जमती है और बहुत ही अच्छी हमारी creamy texture की ice cream बनके त्यार होती है देट लगा के हम fridge पे इसको 6-7 घंटे के लिए या जब तक जम जाए रख 6 hours हो गए है तो चलिए मैंने box को दी फ्रिजर से निकाल लिया है इसको open करके देखते हैं क्लिंग शीट भी हटा लेंगे वाव देखिए इसके पर बिल्कुल भी ice नहीं जमी है बस जब मैंने box को फ्रिजर पर रखा तो थोड़ा से यह slant हो गया था तो यह even नहीं जमा है Arbeit ice cream बहुत क्रीमी बली है इसको हम ice cream scoop से सर्फ कर लेंगे इस बार आप mango ice cream इसी तरीके से बनाएए यह बहुत ही क्रीमी बहुत ही जल्दी बन जाती है और mango ice cream सभी को बहुत पसंद होती है मेरी तो यह favorite है देखें मैं अजीक से आपको दिखा रही हूं कितनी अच्छी है जमी है मैं इसको पिस्ता से गानिश करी हूं आपको जो भी पसंद हो उससे आप गानिश कर सकते हैं mango के cut pieces से भी कर सकते हैं अगर आपको यह वीडियो पसंद आई है तो इसको like and share करिए और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना फिरकुर भर भूलिए बेल आइकन को भी प्रेस करिए ताकि मेरी आने वाली वीडियो उसका आपको पता चल पाए थैंक्यू फॉर वाचिंग गुडबाई हेल्दी रहिए खुश रहिए